नमस्कार डीएनएक्स धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। बैसाख मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को आदि गुरु शंकराचार्य की जयंती मनाई जाती है। इस बार यह तिथि आज यानी 28 अप्रैल मंगलवार को पड़ी है। हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार और चार दिशाओं में चार मठों की स्थापना का श्रेय आदि गुरु शंकराचार्य को ही जाता है। आज भी इनके वंशज बद्रीनाथ और केदारनाथ के प्रमुख पुजारी रावल के रूप में ईश्वर सेवा में लीन है। सनातन धर्म की परंपराओं को देश दुनिया में पहचान दिलाने का काम शंकराचार्य ने ही किया। उनकी जयंती के अवसर पर उनके जीवन से जुड़ी खास बातों को आपको बताते हैं। शंकराचार्य का जन्म सन 788 ईस्वी में केरल के कालपी नाम के गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम शिवगुरु और माता का नाम सुभद्रा था। शंकराचार्य के पिता भगवान शिव के अनन्य भक्त थे। विवाह के बाद लंबे समय तक जब उनके यहाँ संतान नहीं हुई तो शिवगुरु और सुभद्रा ने शिवजी की तपस्या की। तब भगवान शिव उनके सपने में आए और वर मांगने को कहा। शिवगुरु ने भोले भंडारी से ऐसी संतान की मांग की जो दीर्घ आयु और सर्वज्ञ हो, जिसकी ख्याति दूर दूर तक फैले और युगों तक बरकरार रहे। इस पर भगवान शिव ने कहा, यदि तुम्हारी संतान दीर्घायु होगी तो सर्वज्ञ नहीं होगी और सर्वज्ञ होगी तो दीर्घायु नहीं होगी। इस पर शिव गुरु बोले कि उन्हें सर्वज्ञ संतान चाहिए। कुछ समय बाद जब शिव गुरु के यहाँ पुत्र का जन्म हुआ तो उन्होंने उस बच्चे का नाम शंकर रखा, क्योंकि वह भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से प्राप्त हुए थे। शंकराचार्य को छह वर्ष की आयु में ही सभी वेदों और शास्त्रों का ज्ञान हो गया था। जब वह तीन वर्ष के थे तो पिता का देहांत हो गया था। चूँकि भगवान शिव के वरदान के अनुसार उन्हें सर्वज्ञ होना था तो छह वर्ष की आयु में वह प्रकांड पंडित हो गए। फिर इन्होंने अपनी माता से संन्यासी बनने की अनुमति मांगी, लेकिन माता नहीं चाहती थी कि उनका पुत्र इतनी कम आयु में संन्यासी बन जाए। हालांकि उन्होंने अपनी माँ को यह वचन दिया था कि वह जीवन के अंतिम समय में उनके ही साथ रहेंगे, साथ ही उनका दाह संस्कार भी स्वयं ही करेंगे। कथा मिलती है कि एक बार नदी में मगरमच्छ ने उनके पांव पकड़ लिए। इस पर उन्होंने अपनी माँ से कहा कि मुझे संन्यासी जीवन में प्रवेश करने की आज्ञा दीजिए, तभी यह मेरे पैर छोड़ेगा। बेटे के प्राण संकट में जानकर माँ ने संन्यास की आज्ञा दे दी। मगरमच्छ ने शंकराचार्य के पैर छोड़ दिए। जब शंकराचार्य की माताजी का अंतिम समय आया तो माँ को दिए वचन के अनुसार वह गांव पहुंच गए और अपने पुत्र को देखकर ही उनकी माँ ने प्राण त्यागे। फिर जब बारी आई दाह संस्कार की तो सभी लोगों ने उनका विरोध करना शुरू कर दिया कि संन्यासी दाह संस्कार नहीं कर सकता।
तब शंकराचार्य ने अकेले ही अपनी मां का दाह संस्कार और घर के सामने ही मां की चिता सजाई और अंतिम क्रिया की। इसके बाद यह परंपरा ही बन गई। आज भी केरल के कालपी में घर के सामने ही दाह संस्कार किया जाता है। सनातन धर्म के प्रचार के लिए इन्होंने चार मठों की स्थापना की। आज भी इन मठों के गुरुओं को शंकराचार्य की उपाधि प्राप्त होती है। ये मठ या पीठ देश के इन राज्यों में स्थित है। ज्योतिष पीठ बद्रीनाथ उत्तराखंड, गोवर्धन पीठ पुरी उड़ीसा में, शारदा पीठ द्वारिका गुजरात में और श्रृंगी पीठ मैसूर कर्नाटक में स्थित है। इनके ज्ञान और कार्यों के आधार पर इन्हें आचार्य कहा जाने लगा और जनमानस के बीच यह शंकर आचार्य शंकराचार्य के रूप में प्रसिद्ध हुए। शंकराचार्य केरल से पद यात्रा करते हुए काशी पहुंचे। वहां से उन्होंने योग शिक्षा और अद्वैत ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति की। इसके बाद वह बिहार के महिषी पहुंचे। वह आचार्य मंडन श्री को शास्त्रार्थ में हराया। हालांकि उनकी पत्नी भारती से वह रति ज्ञान में हार गए, लेकिन वह बाल ब्रह्मचारी थे तो उन्होंने देवी भारती से कुछ समय मांगा और परकाया में प्रवेश करके और रति ज्ञान प्राप्त कर दोबारा भारती के साथ शास्त्रार्थ कर उन्हें परास्त कर दिया। शंकराचार्य जी ने 32 वर्ष की आयु में केदारनाथ के निकट अपने प्राण त्यागे।